Hello friends, welcome back to my another video. नमस्कार, मैं बबीता आपका स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल Babita'S Kitchen में। फ्रेंड्स, आज बबीता किचन में मैं आपके साथ एक नई यूनिक recipe share कर रही हूँ, जो है भरमा टमाटर। जी फ्रेंड्स, जब दोपहर को रोटी के साथ खाने के लिए कुछ सब्जी ना बनाई हो और ना ही कुछ अच्छा चटपटा सा खाने का मन करा, तो प्लीज़ ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए, भरमा टमाटर। जी, टमाटर हर किसी के घर में अवेलेबल होते हैं और सिंपल सी recipe है और घर के रखे सामानों से ही बनाएंगे और एक नई recipe है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इस ऐसी इतनी testy और yummy बनती है कि आप एक की जगह दो रोटी खा लेंगे। तो देखिए क्या क्या चाहिए इसके लिए। इसके लिए हमें चाहिए मेन इंग्रेडिएंट इसका टमाटर। ये मैंने बड़े साइज़ के चार टाइट टमाटर ले लिए हैं और ये चार मीडियम साइज़ के आलू लिए मैंने बॉईल करके छील के रख लिया है। ये हरी मटर है, ये मटर भी मैंने बॉईल करके रख लिया है। और ये धनिया, प्याज और ये हरी मिर्ची सबको बारीक चॉप कर लिया है। और ये लाल मिर्ची, नॉर्मल मसाले जो घर में होती है, नमक, लाल मिर्ची, हल्दी और सूखा धनिया। ये थोड़ा सा हमने अमचूर लिया है, ये थोड़ा जीरा और अजवाइन। तो चलिए इसको बनाने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग बनाएंगे अंदर की, जो हम इसमें भरेंगे। उसके लिए मैंने एक पैन ले लिया है, इसके को अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। गर्म करने के बाद मैं इसमें ऑयल डाल दिया। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ तो मैं वही डाल रही हूँ, आप जो सा ऑयल यूज़ करते हैं आप वो डाल सकते हैं। मैंने टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। अब इसमें मैं थोड़ा सा मस्टर्ड सीड डाल रही हूँ, <clears throat> जिसे सरसों के दाने कहते हैं। इसको दो चटकाते ही जैसे चटकने लग जाएं तुरंत इसके अंदर हमें दो लाल दो लाल मिर्ची लेनी है। ये बड़ी लाल सूखी लाल मिर्ची है, इसको मैं छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाल दूँगी ऐसे। और फ्रेंड्स फ्लेम हमें लो, लो रखनी है। ये देखिए बिल्कुल डाल देंगे। जैसे ही हमारी ये भी चटक जाएगी मिर्ची और प्याज, तो हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा डाल देंगे और ये अजवाइन, अजवाइन को थोड़ा सा हाथ से क्रश करके डाल देंगे। थोड़ी सी डालनी है इसमें फ्लेवर के लिए बस। इसको अच्छी तरह ऐसे चला लेंगे हम। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। फ्रेंड्स, अगर आप इसे अब नवरात्रों में बना रहे हैं तो आप प्याज नहीं खाते तो ऑप्शन लिए ही आप उसको स्किप कर सकते हैं, सिर्फ ये मसाले के साथ ही बना सकते हैं। मैं ये अभी प्याज डाल रही हूँ इसमें। हमें हल्का सा प्याज को करना है, इतने हमारा प्याज बिल्कुल सिम पे हो रहा है, लाइट ब्राउन करना है। इतने हम अपने ये टमाटर काट लेते हैं। देखिए ये मैंने टाइट टाइट से टमाटर लिए हैं। अब इसको मैं बीच में से कट करूँगी। ये देखिए ऐसे हमें सिर्फ टमाटर को बीच में से कट करना है और इसको बीच में से चाकू से इसके सारे होल करके बाहर निकाल लेना। इसका जितना भी अंदर गुद्दा है ये बाहर निकाल के कटोरी सी बना लेनी है, इसे खाली कर लेना अंदर से। ये देखिए और ईज़िली हो जाएगा, पर याद रखिए थोड़े से टाइट टमाटर ही लीजिए। ये देखिए ऐसे कर लीजिए, सारे निकाल लीजिए ऐसे सारे टमाटर बीच में दो कट करके हमें ऐसे निकालने हैं।
ये देखिए, और इसका पीछे का भी आप निकाल दीजिए। पीछे का जो होता है वो वो भी निकाल देना। कोई बात नहीं, होल हो जाएगा इसमें नीचे से, कोई बात नहीं, कोई यूज़ कोई नहीं। हम ऐसे पहले इसको भी निकाल देते हैं। हमें ऐसे ही जितने टमाटर आपको लेने हैं, मैं चार टमाटर के हिसाब से बता रही हूँ आपको। मैं चार टमाटर बना रही हूँ, इसलिए चार ले रही हूँ। ये देखिए, अब बीच में आप एक बार अपनी प्याज भी देख लीजिए। प्याज हमें बिल्कुल डिम पे करनी है। अभी देखिए, मैंने सारी कर ली, ऐसे निकालनी है। हम इसको दस मिनट के लिए ऐसे उल्टा करके रख देंगे, क्योंकि इसने इसका जो अंदर से पानी है वो और निकल जाए। हमारी ये प्याज हो गई है। अब हम इसको क्या आलू को हम इसमें क्रश करके ऐसे डाल देंगे। बॉयल आलू है, इसको अच्छी तरह से क्रश करके डाल दीजिए। जी, ये देखिए, अब दो मिनट हमें इसे प्याज के साथ लगाने हैं। एक दो मिनट ही चलाना है इसको अच्छी तरह। और अगर कुछ आलू की गांठें आए तो तोड़ देना है। अब इसमें मटर, आलू के साथ ही हम मटर डाल देंगे, हरी मिर्ची डाल देंगे और जो थोड़ा सा धनिया है, थोड़ा सा धनिया की पत्ती भी डाल देंगे। अच्छे डाल के इसको अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। हम सारी चीज़ें एक साथ डाल डाल के अब ये प्याज होने के बाद आप इसमें थोड़ी सी बीन्स भी ले सकते हैं और थोड़ा सा पनीर भी ले सकते हैं अगर आप पनीर वाले बनाना चाहते हैं। उसमें हमने थोड़ा नमक डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली है। लाल मिर्ची थोड़ा कम ही रखिएगा क्योंकि इसमें हरी मिर्चें भी डली हुई हैं। और वन फोर्थ टेबल स्पून मैंने इसमें हल्दी डाल दिया है और हाफ टेबल स्पून मैं इसमें जीरा पाउडर डालूँगी, सॉरी धनिया पाउडर डाला है मैंने। और इसमें वन फोर्थ टेबल स्पून ही मैंने अमचूर डाल दिया है। अमचूर बोलते हैं, कोई लोग खटाई बोलते हैं, मैंगो पाउडर वो डाल दिया। अब सब चीज़ डालने के बाद इसमें मैं ज़रा सा पानी डालूँगी ताकि मसाले अच्छी तरह इसमें मिक्स हो जाए। ये देखिए, और ऑयल मैंने इसमें बहुत ही कम डाला था। अगर आप थोड़ा ऑयल अगर ज़्यादा खाते हैं तो, पर इतना इसके हमें सिर्फ अंदर स्टफिंग करनी है तो स्टफिंग के लिए इतना ही ऑयल बिल्कुल ठीक है। टू टेबल स्पून डाला था मैंने। ये देखिए, इसको चला दीजिए अच्छी तरह, मसाला सारा एक साथ इक्वल कर देंगे। ये देखिए, ऐसे चलाना है अच्छी तरह, मसाले को सब तरह से इक्वल करना है, सारे आलू में मसाले हो जाए। ये देखिए हमारा हो गया, मैंने इसे ढक के रख दिया है। दो मिनट ढक के पकाना है, ढक के पका लिया है। ये मेरा पक गया, ये देखिए। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। ये देखिए, दो मिनट ठंडा करने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, इस टाइम पे जब मैंने इसे ठंडा करने के लिए रखा है, अगर आप इसमें पनीर डालना चाहते हैं इस टाइम पे ही आप पनीर को लेके क्रश करके डाल सकते हैं। पनीर को एंड बाद में ही डालना है। और अगर आप चीज़ डालना चाहते हैं तो वो भी डाल के इसमें दो मिनट रख दीजिए। इतना ठंडा होगा वो मेल्ट हो जाएगा चीज़ भी और पनीर भी थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसकी स्टफिंग करेंगे। हमने टमाटर देखिए हमारा हो गया है। इसमें टमाटर में ऐसे चम्मच की सहायता से अच्छी तरह से बिल्कुल दबा दबा के अंदर तक इसकी फीलिंग करनी है हमें। थोड़ा सा गरम गरम ही करना, ज़्यादा गरम ना हो।
थोड़ा सा ठंडा करके अब इसको भरने स्टार्ट कर देंगे। इसके अंदर अच्छी तरह आलू डाल देंगे ऐसे। स्टफिंग अच्छी तरह भरनी है हमें, फीलिंग बहुत अच्छी तरह करनी है इसकी। दबा दबा के ऊपर तक आलू को अच्छी तरह डालने हैं। ये देखिए, ऐसे हम सारे आलू कर लेंगे। ये देखिए, और जो हम जैसे टमाटर हमने काटे थे पीछे से होल होगा, उसकी कोई इशू नहीं है। वो जब हम इसमें स्टफिंग भरेंगे तो वो उससे कवर हो जाएगा। ये देखिए, अच्छी तरह हम इसे दबा के भर देंगे, सारे के सारे हम ऐसे भर लेंगे अपने। और फ्रेंड्स प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, मुझे आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, मुझे प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। मेरा न्यू चैनल है, उसको ग्रो करने के लिए आप लोगों की बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरी वीडियो तो अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ये देखिए, हमने सारी फीलिंग कर ली है, हमने सारे टमाटर अपने भर लिए हैं। अब हम एक और पैन लेंगे, पैन के अंदर फिर से हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। या फिर मैंने टू टेबल स्पून ऑयल ही डाला है। अब जो हमारी ये फीलिंग हमने करके रखी है, इसको अच्छी तरह से इसको अंदर ऑयल को पूरा इसके ग्रीस करके लगा के अब इसके अंदर हम ये गर्म हो गया हमारा ऑयल। मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं अच्छी तरह गर्म करती हूँ। मस्टर्ड ऑयल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। और फ्रेंड यहाँ देखिए केयरफुली कीजिएगा, क्योंकि टमाटर में थोड़ा पानी होता ही है तो एकदम चटकता है, इसलिए गैस को स्लो करके इसको अंदर एक एक धीरे धीरे करके इसके अंदर में टमाटर रख देंगे। ये देखिए, और फीलिंग मैंने बिल्कुल ऊपर तक करी है अच्छी तरह। और टमाटर एक ऐसी डिश, एक ऐसी चीज़ होती है जो फटाफट हो जाती है, इसलिए हमें थोड़े टाइट वाले टमाटर लेने थे इसमें। अब देखिए मैंने सारे टमाटर रख दिए। अब मैं इसको थोड़ा हिला हिला के सारा घी जो इसका सारे तरफ इक्वल कर दूँगी, ताकि हमारा जो घी है वो सारे में लग जाए। और इसको दो मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे और गैस को फ्लेम हमेशा लो ही रखेंगे, ये याद रखिएगा फ्रेंड प्लीज़।
A few moments later.
ये देखिए दो मिनट हो गए, दो से तीन मिनट ही पकाया है मैंने। दो तीन मिनट के बाद हम इसको देखेंगे तो ये हमारा नीचे से हो गया है। तो हम इस ऐसी करके सारे सारे टमाटर हम अब पलट के इसको रखेंगे, पलट के सेकेंगे। अब ये देखिए नीचे से बिल्कुल हमारे टमाटर पक गए हैं, हमारे आलू वगैरह बिल्कुल पके हुए थे। अब इसको हम इसलिए पलट के थोड़े से और अच्छी तरह सेक लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही यूनिक सी एक अच्छी सी रेसिपी है, बहुत ही yummy लगती है और बच्चे भी इसे बड़े शौक से खाते हैं, क्योंकि बच्चों का अधिकतर टमाटर पसंद होते हैं और आलू पसंद होते हैं। अगर आप इसमें बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, बट चीज़ जब आलू उतारते हैं पकाने के बाद उस टाइम पे डाल के इसे रखिए। दो मिनट जब ठंडा होता है आलू, हमारी स्टफिंग ठंडी होगी उस टाइम पे डालनी है। फिर इसको बनाना है। ये देखिए हमारे हो गए दो दो तीन मिनट मैंने और सेक लिए ऐसे, हमारे बिल्कुल रेडी हैं। ये देखिए अब हम इसे उतार लेंगे, गैस ऑफ कर दी मैंने। अब मैं इसको सर्व कर लूँगी एक सर्विस बॉल में लेके सीधा। ये देखिए कितना yummy सी लग रही है हमारी ये।
अच्छी तरह से ऐसे एक एक करके मैं सारे निकाल लूँगी। एक एक करके हम ऐसे निकाल लीजिए। ये देखिए, ये मेरे बन गए भरमा टमाटर। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी रेसिपी होती है ये, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, एक यूनिक है, एक नया कुछ बच्चों को खिलाने के लिए, कोई घर में आपके कोई गेस्ट आता तो उसको खिलाइए ऐसे ये एक नई रेसिपी है। इसको हम ऊपर से थोड़ा सा धनिया के साथ गार्निश कर देंगे। ये देखिए,
मज़ा आया।
देखा फ्रेंड्स कितनी इजी रेसिपी और कितनी yummy बनी है। और ये देखिए सॉफ्ट भी इतनी बनती है कि आप इसको एक स्पून से भी एक टच कर, टमाटर तो वैसे ही बड़ी जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, तोड़ के आप इसे खाइए और प्लीज़ मुझे बताइए आपको कैसी लगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, मैं आपकी फैमिली के न्यू मेंबर हूँ, प्लीज़ मुझे अपने फैमिली मेम्बर बनाइए। मेरे चैनल को ग्रो के आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you for Watching.